नमस्कार आज की एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रेस वारता में सभी मीडिया बंधुओं का मैं स्वागत करती हूँ अभिनंदन करती हूँ और इस्तक्बाल करती हूँ और अपनी बात ये कहकर शुरू करना चाहती हूँ कि हर आदमी में होते हैं दस-बीस आदमी जिसको भी देखना कई बार देखना ये लोकसभा चुनाव इस द्रिष्टी से बहुत ही विलक्षन रहा है कि मोदी जी के साथ साथ भाजपा और आरेसेस की विशाख्त विचारधारा से जुड़े कई और व्यवसायों में काम करने वाले लोग कई पत्रकार भी उसमें बेनकाब हुए हैं मुझे लगता है कि आज की प्रैसवारता इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्यूंकि पत्रकार की बेटी होने के नाते बचपन से मैं ये सुनती आई हूँ कि खेंचो न कमानों को न तलवार निकालो गर्तोप मुखातेब हो तो अखबार निकालो तो चौथे स्तंब जो लोगतंतर का चौथा स्तंब है उसकी निश्पक्षता और निर्भीकता पूरे लोगतंतर के लिए कितनी महत्वपूर्ण है ये बचपन से मुझे सिखाया गया मैंने कई बार टीवी के डिबेट में भी ये कहा कि एक पत्रकार की कलम अगर जुकती है तो सिर्फ लिखने के लिए जुकनी चाहिए ऐसा मेरे पिताजी हमेशा कहते थे अब सवाल ये उड़ता है कि एक बहुत ही सभ्य मर्यादित संयमित दिखने वाले वरिष्ट पत्रकार पत्रकारिता को कितने निचले स्तर तक ले जा सकते हैं ये कल से वाइरल हो रहे एक वीडियो ने दिखा दिया है मैं तो रज़त शर्मा जी से सीधे सीधे आज पूछना चाहती हूं कि जो अपशब्द रज़त शर्मा जी ने कहे हैं वो क्या उनकी आदत है उनकी फितरत है कॉंग्रेस और विपक्ष से उनकी नफरत है या मोदी जी का चरण वंदन है और मुझे लगता है कि कल से भारत के सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म्स पर लाखों लोग जो अपनी राय अपनी प्रतिक्रिया एक अभद्र टिपनी के ऊपर दे रहे हैं उन सब के सामने सार्वजनिक रूप से एक स्पष्टिकरण या बयान जरूर आना चाहिए था मैं थोड़ी सी क्रोनोलोजी बताना चाहती हूं कि असल में हुआ क्या पहले हम लोग सोच रहे थी कि वो दोनों वीडियो यहां पर दिखाएं पर वो आपको मेरी टाइम लाइन पर जरूर मिलेंगे यह वाक्या है चार जून का जिस दिन नतीजे लोग सभा चुनाओं के सामने आ रहे थे और मैं यहीं AICC के प्रांगण में बैट कर इंडिया टीवी पर बहस कर रही थी अब होता ऐसा है कि अगर एंकर और प्रवक्ता साथ में बोल रहे हूं कॉंग्रेस की बढ़ती हुई टैली को देखकर गर्म जोशी का महौल हो शोर शराबा हो और टीवी स्क्रीन सामने ना हो तो अकसर बुद बुदाकर या धीरे से अगर कोई बात कही जाती है तो वो सुनाई नहीं दे पाती है उस दिन मैं नहीं सुन पाई मेरे सामने टीवी स्क्रीन भी नहीं थी फिर ये वीडियो अचानक से वाइरल होना शुरू हुआ कल मेरे और पवन खेडा जी के संग्यान में हमारे कुछ कॉंग्रेस के कारे करताओं ने भी और ट्विटर यानि की एक्स पहले ट्विटर कहा जाता था उस प्लाटफॉर्म पर भी हमें कई लोगों ने ये वीडियो भेजा और मैं सच कहती हूँ पहले तो यकीन नहीं हुआ कि रज़त शर्मा जैसे व्यक्ति सार्वजनिक तौर पर एक लाइव डिबेट में इतनी भद्धी गाली का प्रयोग कर सकते हैं और चुकि जो वीडियो हमें भेजा गया उसमें नीचे वो गाली लिखी हुई भी थी तो मन नहीं माना कि ऐसा हो सकता है हम इंडिया टीवी के प्लाटफॉर्म पर गए वहां से जो उन्होंने खुद फुटेज डाली थी उस फुटेज को निकाला उस फुटेज की उस क्लिप को निकाला जिसमें ये वाक्या घटित हो रहा है और वहां पर भी जिसे अंग्रेजी में एक एक्स्प्रेशन कहा जाता है अंडर दब्रेथ बुदबुदा कर धीरे से केवल इस बात पर कि मैं उन्हें टोक रही हूँ कि कॉंग्रेस पर आज भी लगातार प्रहार मत कीजिए शायद बोदी जी की घटे हुई संख्या और कॉंग्रेस की बढ़ती हुई संख्या को देखकर जुझला इतना गए कि उन्होंने वो गाली दी और अब मैं एक नारी के तौर पर भी एक भारती महिला के तौर पर मैं ये जानना चाहती हूँ रजट शर्मा जी से कि ये बात सिर्फ एक रागिनी नायक की नहीं है मैं दस साल से इमानदारी से अपनी पार्टी का पक्ष टीवी पर रख रही हूँ आप पत्रकार होते हुए भी भाजपा का पक्ष रख रहे हैं भुदी जी के साथ जो आपका इंटर्विव हुआ वो सब ने देखा किस तरीके की बात्चीत उसमें हुई सब ने देखा मेरे माबाप मेरे बुढ़े सास ससुर मेरे बच्चे सब वो वीडियो देख रहे थे कॉग्रिस के लाखों करोडों लोहों किस देश की जद्धा वो वीडियो देख रही थे आपने मुझे गाली दी सिर्फ इसलिए कि मैं इमानदारी से अपनी पार्टी का काब कर रही हूँ इसलिए कि मैं इमानदारी से अपनी पार्टी का काब कर रही हूँ और सिर्फ गाली नहीं दी उसके बाद सुभे आपने मुझे धमकाना शुरू किया आपने कहना शुरू किया कि अगर प्रेस कॉन्फरेंस किया जाएगा तो डेफरमेशन का केस करेंगे मतलब आप चोरी करें उसके बाद आप सीना जोरी करें आपको लगता है कि धमकाने से हम डर जाएगे और ये आसु सिर्फ इसलिए नहीं है कि मेरा अपमान हुआ है ये आसु इसलिए कि आप सोचते हैं कि सत्ता का घ्हमंड इतना है भाइखार इतना है आपको लगता है कि आप कुछ भी करेंगे और बचके निकल जाएंगे क्योंकि मोदी जी का हाथ आपके उपर है आप गाली दें उसके बाद आप कहें कि आप ही defamation का केस करेंगे और Congress Party पीछे हट जाएगी मैं याद दिलाना चाहती हूँ आपको रज़त शर्मा जी महात्मा गांधी ने इस देश में सबसे पहले अभय का पाट पढ़ाया था चमपारण में निलहे जबरदस्ती नील की खेती कराते थे गांधी जी ने कहा था कि सत्ता के घुरूर से डरो मत अत्याचार से शोशन से डरो मत कितनी भी ताकत हो सरकार के पास डरो मत और मुझे लगता है कि वही आज राहूल गांधी भी चरितार्थ कर रहे हैं जब वो ये नारा देते हैं डरो मत तो देखिए हम डरे नहीं आपकी गीदर भपकियों से नहीं डरे सबसे पहले तो मुझे लगता है कि आपको बताना चाहिए था अगर आपने गाली नहीं दी तो आपने कहा क्या है कौन से शब्दों का इस्तमाल किया है वो आपने नहीं किया क्योंकि ना सिर्फ आपका मुखोटा हटा है बल्कि आपके मन में कितना मैल है कितना जहर है कितना गुसा कितना क्रोध कितनी घ्रणा है वो सब आज कहीं न कहीं बाहर आया है तो आज विलंब हुआ हमने सुबह बारा बज़े प्रैसवारता रखी थी उसके बाद ये क्रिमिनल कंप्लेंट हमने लॉज की है यह आप से हम शेर करेंगे हुआप काथशamth five zero nine of the IPC. Session 294 कयें है वूवर to the annoyance of others, does any oxygen act in the public place, or sings, recites, or utters any obscene song, ballad, or words, in or near any public space, shall be punished without imprisonment of either description for a term which may आशसरा कieso फेह Rich डेहरा सेंट इनन सभीन आशज़ इनन्यन्मोन कना इननोंग नियुमा थैसर मतमản कहिंस इनोणों घड़ कांän डेहर उिप सक्वर्टस अचाउ बाजग इवगेशन इन आ पनी बांचरोड़ क somos पनिचनने कहिंसरा कि बांच फो चेहरा तो आपकी धंकियों और गीदर भबकियों से आपने चुप कराने की कोशिश की, खामोश कराने की कोशिश की, हमने ये क्रिमिनल कंप्लेंट लॉच की है, और हम ना सिर्फ ये उमीद रखते हैं कि इस पर प्राइम फैसे इन्वेस्टिगेशन के बाद, FIR भी दर्ज होगी, बलकि मैं आज NCW को भी आप सभी मित्रों के माध्यम से जगाना चाहती हूँ, ये सुओ मोटो कॉगनिजेंस NCW कब लेना सीखेगी, नाशनल कमिशन ओव वुमिन को कटपुतली की तरहे नचाना, मोधी सरकार कब बंद करेगी, हमने पहलवान बेटियों की पीड़ा देखी, उनके छाती पर लाते मारी गई, उनको अपने मैडल सड़क पर छोड़ने पड़े, हर तरह का दुर्व्यभार हुआ, तो मोधी जी से बहुत जादा अपेक्षा नहीं है, पर एक बार फेर आज गेंद उनके पाले में भी है, कि कहीं न कहीं नारी शक्ती की बात करना, नारी वंदन की बात करना, तमाम बड़े बड़े नारे देना नारियों से संबंधित, आज उन सभी का एक बड़ा फैसला, उनका सत्यापन करने का एक बड़ा फैसला वो ले सकते हैं, और मुझे लगता है कि आगे बढ़कर इस मस दाचले पर बोलना चाहिए और अंत में मैं यह बात जरूर कहना चाहती हूं कि हमने पिछले 10 साल में देखा विपक्ष के प्रवक्ताओं की घेरा-revंदी होती थी विपक्ष के प्रवक्ताओं को कम समय दिया जाता था टेलिविजिन के डेपेट पर विपक्ष के प्रवक्ताओं को बहुत सीवार म्यूट कर दिया जाता था भाजपा के प्रवक्ताओं को कवर फायर मिलता था एंकर की तरफ से लेकिन एक परिकल्पना में जो सबसे बड़ी अतिशोक्ती होती है ना हम भी जब यह होता था तो हम बैठ के कहते थे कि भाई कुछ भी हो जाए एक दिन ऐसा नहीं आएगा कि कभी मा बहन की गाली देनी की नौबत आन पड़े और मुझे लगता है कि उस भयावे परिकल्पना को चरितार्थ करने का काम उसको यथार्थ में बदलने का काम जो रजट शर्मा जी ने किया है अगर नैतिकता का एक अंश भी उनके मन में हो तो यह मुझे डेफिमेशन की धंकी देने के बजाए सार्वजनिक प्लाटफॉर्म पर अब वो बहुत सारे अंकर से और भाजपा के ट्रोलर से और गाली दिलवा रहे हैं आप ज़रा देखिएगा एक बार टाइम लाइन पर जाके भदी से बदी गाली खतरनाक से खतरनाक द्धमकी मुझे दी जा रही है तो मुझे अपेक्षा ये थी कि वह आकर ये बात कहते बताते स्विकारते और माफी मांग लेते खतम हो जाता कि मेरे मूझ से निकल गया नहीं बोलना चाहिए था या कम से कम ये बताते नहीं कहा तो क्या कहा तो यह जो घमंड है यह जो मुझरूंगा और मेरा कोई कुछ नहीं बिगार सकता इस घमंड को तोड़ना जरूरी है इसलिए हम ये लड़ाई लड़ रहे हैं और मुझे तो बड़ा अश्चर होता है विद्यार्थी परिशत से संबंद रखते हैं रजत शर्मा जे मुझे लगता है इनकी शायद ये और वहीं से शुरू हो गया था और उसका वो एक अंग्रेजी में एक आ जाता है स्क्राच ऑन दे सर्फिस और वहीं कहीं देखने को मिला है तो परसेप्शन दे प्रिटेंस अच्छली स्लिप्ट और अंदर के भीतर के कितनी कड़वी सच्चाई है वो एक बार एक जलक में निकल कर आ गई तो NCW इस बात का संग्यान ले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी अगर इस देश की नारी शक्ति के प्रती लेश मात्र भी स्रद्धा रखते हैं समान रखते हैं मन में तो इस बात का संग्यान ले और रजट शर्मजी सावगोई के साथ आकर जो दो सवाल मै ने पूछे कि आपने क्यूं कहा और अगर नहीं कहा तो क्या कहा यह धंकिया देने के बजाए यह बात आकर बताएं क्यूंकि आपकी अदालत तो बहुत लंबे समय तक करते रहे आज जंता की अदालत में वो खड़े हैं और मुझे लगता है कि यह सिर्फ रागिनी नायक क अपमान नहीं है यह पत्रकारिता पर एक बड़ा लांचन है आज पत्रकार साथ ही अगर एक जुट होकर नहीं कहेंगे कि यह गलत है नहीं होना चाहिए तो आज एक रागिनी नायक के साथ हुआ है कल किसी और के साथ होगा किसी की भी माँ बहन बेटी के साथ अब गाली ग दिलाएं आज कह रही हैं पत्रकार बंदूओं से कह रही हैं कि लाज राखो मेरे घूंगट पठकी और यही बात एक बहुत ही दुख भरे मन के साथ मैं आप लोगों से साजा करना चाहती थी इस प्रेसवारता के जरिए यदि कोई भी सवाल आपके मन में है आज इसी विश् होंगी तो जरूर मैं जवाब देना चाहती हुआ हुआ है